Class tenth SST subject code 213 का पेपर है 15 अप्रैल को। 10 क्वेश्चन बता रहा हूं, 10 बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न 10 मिनट की वीडियो में गौर से सुन जाओ, पेपर में बहुत कुछ मिल जाएगा इससे। क्लास टेंथ सब्जेक्ट कोड 213 विषय SST सामाजिक विज्ञान। पहला प्रश्न है, राजनैतिक दलों के कार्य बताइए। राजनैतिक दल अर्थात बीजेपी और कांग्रेस। राजनैतिक दल चुनाव लड़ते हैं देश में। राजनैतिक दल जनता की समस्याओं को संसद में उठाते हैं। राजनैतिक दल सामाजिक कार्य करते हैं। राजनैतिक दल लोगों के सुख दुख में काम आते हैं। इसलिए हमें किसी न किसी राजनैतिक दल का हिस्सा होना चाहिए। राजनैतिक दल दो तरह के होते हैं, क्षेत्रीय राजनैतिक दल और राष्ट्रीय राजनैतिक दल। क्षेत्रीय राजनैतिक दल वह होते हैं जो सिर्फ एक राज्य में चुनाव लड़ते हैं और राष्ट्रीय राजनैतिक दल वह होते हैं जो पूरे देश में चुनाव लड़ते हैं। प्रश्न नंबर दो, महिला सशक्तिकरण क्या होता है? महिला सशक्तिकरण, महिला यानी कि औरत को मजबूत बनाने के लिए सरकार द्वारा जो भी तौर तरीके अपनाए जाते हैं उसे बोलते हैं महिला सशक्तिकरण। महिला सशक्तिकरण तीन तरह का होता है, आर्थिक सशक्तिकरण, सामाजिक सशक्तिकरण और राजनैतिक सशक्तिकरण। अगर यह प्रश्न पेपर में आता है तो यह सब कुछ लिख के आना। कम उम्र में शादी करने पर रोक लगाई है, दहेज के खिलाफ कानून बनाया है, महिलाओं को नौकरी में आरक्षण दिया है, महिलाओं को राजनीति में आरक्षण दिया है, महिलाओं को बहुत सारी सुविधाएं दी हैं। तो इससे होता है महिला सशक्तिकरण। प्रश्न नंबर तीन, विधायिका के कार्य बताइए। विधायिका को संसद भी कहते हैं। संसद बहस का मंच होती है। विधायिका में कानून का निर्माण होता है। विधायिका में राष्ट्रपति का चुनाव होता है। विधायिका हमारी विदेश नीति पर नियंत्रण रखती है। विधायिका में बजट भी प्रस्तुत किया जाता है। तो यह थे हमारी विधायिका के कार्य। प्रश्न नंबर चार, संविधान की विशेषता बताइए। संविधान कानून की किताब है। भारत का संविधान दुनिया का सबसे बड़ा संविधान है। भारत का संविधान लिखित संविधान है। भारत का संविधान कठोर संविधान है। भारत का संविधान लचीला संविधान है। भारत का संविधान उधारी का थैला है। भारत के संविधान ने हमें मौलिक अधिकार दिए हैं। भारत के संविधान ने हमें मौलिक कर्तव्य भी बताए हैं। भारत के संविधान में मौलिक स्वतंत्रता भी बताई गई है। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान द्वारा दिए गए मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं? देखिए प्यारे छात्रों, मौलिक अधिकारों को संवैधानिक अधिकार भी बोलते हैं और यह संवैधानिक अधिकार है समानता का अधिकार, शिक्षा का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध बोलने का अधिकार, शोषण के विरुद्ध बोलने का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और लास्ट में है, अंत में है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो यह छह मौलिक अधिकार हमारे देश के सभी नागरिकों को हमारे देश के संविधान ने दिए हैं।
अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र संघ क्या है? संयुक्त राष्ट्र संघ एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जिसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। इसका हेड ऑफिस अमेरिका में है। संयुक्त राष्ट्र संघ किन्हीं भी दो देशों के बीच में दुनिया में कहीं भी कोई भी विवाद होता है तो उस विवाद का निपटारा करता है। संयुक्त राष्ट्र संघ मानव अधिकारों की रक्षा करता है। संयुक्त राष्ट्र संघ अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण की रक्षा करता है। संयुक्त राष्ट्र संघ अंतर्राष्ट्रीय आतंकवाद को रोकता है। संयुक्त राष्ट्र संघ दुनिया में हथियारों की होड़ को कम करता है। संयुक्त राष्ट्र संघ गरीब और पिछड़े देशों की मदद करता है। संयुक्त राष्ट्र संघ एक अंतर्राष्ट्रीय मंच है जहां पर दुनिया के सारे देश एक साथ बैठते हैं और आपस में विचार विमर्श करते हैं और इस विश्व की सुरक्षा के लिए बात करते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण संस्था है, अंतर्राष्ट्रीय संस्था है संयुक्त राष्ट्र संघ। प्यारे छात्रों, अगला प्रश्न है भारत के राष्ट्रपति की शक्तियां। राष्ट्रपति अर्थात महामहिम की शक्तियां निम्नलिखित हैं। नंबर एक, कार्यकारी शक्ति, विधायी शक्ति, सैन्य शक्ति, क्षमादान की शक्ति, आपातकालीन शक्ति और नियुक्ति की शक्ति। इसमें भी सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है विधायी शक्ति। हमारे देश के अंदर कोई भी विधेयक, कोई भी कानून जब तक कानून नहीं माना जाता, जब तक उस पर हमारे देश के राष्ट्रपति अपने दस्तखत नहीं करते, यह शक्ति भारत के राष्ट्रपति की विधायी शक्ति कहलाती है। अगला प्रश्न है, दबाव समूह किसे कहते हैं और दबाव समूह के क्या कार्य और भूमिका है। दबाव समूह ऐसे लोगों का समूह होता है जो सरकार पर अपनी बात मनवाने के लिए दबाव डालते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम दिल्ली में रहते हैं तो हम देखते हैं कि दिल्ली में जब कभी भी एमसीडी के कर्मचारियों को तनख्वाह या वेतनमान नहीं मिलता तो यह लोग धरना देते हैं, प्रदर्शन करते हैं। दबाव समूह किसी भी राजनीतिक दल का हिस्सा नहीं होते। दबाव समूह सिर्फ अपने हितों के लिए ही काम करते हैं। दबाव समूह कभी भी हिंसा का सहारा नहीं लेते। दबाव समूह कभी भी तोड़फोड़ नहीं करते। इसलिए दबाव समूह सिर्फ शांतिपूर्ण तरीके से भूख हड़ताल, धरना, प्रदर्शन के माध्यम से अपनी बात सरकार से मनवाते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में सामाजिक आंदोलन। देखिए, सामाजिक आंदोलन के नाम से प्रश्न जब आए तो आपको लिखना है राजा राम मोहन राय के बारे में, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के बारे में, ज्योतिबाई फूले के बारे में, एनी बेसेंट के बारे में, खान अब्दुल गफ्फार खान के बारे में आपको लिखना है। समाज में इन लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे काम किए। महिलाओं की हालत को सुधारने के लिए विधवाओं की दोबारा शादी कराने पर जोर दिया।
लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए अलग से विद्यालय खुलवाए, सती प्रथा पर रोक लगाई, जातिवाद को कम किया। इन सब के बारे में अच्छा अच्छा लिखना है और इन लोगों ने महिलाओं के लिए, पिछड़ी जाति के लोगों के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे काम किए। जातिवाद को इन्होंने दबाने की कोशिश की और ख़त्म करने की कोशिश की। लड़कियों के लिए अलग से विद्यालय बनवाए, शिक्षा को बढ़ावा दिया और जो हमारे समाज में ऊंच नीच और छुआछूत जैसी बीमारियां हैं उन पर इन्होंने नियंत्रण करने की कोशिश की। समाज के सभी वर्गों का भला करने की कोशिश की। यहाँ तक कि सती प्रथा पर भी रोक लगवाई। सती प्रथा एक गंदी प्रथा थी जिसमें अगर किसी महिला का पति मर जाता था तो उस महिला को उस पति के साथ जिंदा जला देते थे, उस पर भी रोक लगाई और विधवाओं की दोबारा शादी करवाई। अगर पेपर में आता है सामाजिक सुधार आंदोलन तो यह सब कुछ लिखकर आपको आना है। अगला प्रश्न है सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियां। देखिए, सर्वोच्च न्यायालय को इंग्लिश में बोलते हैं सुप्रीम कोर्ट, जो दिल्ली में है। सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति का सलाहकार होता है। सर्वोच्च न्यायालय संविधान का संरक्षण करता है, अर्थात हमारे देश के संविधान में अगर कोई भी गलत छेड़छाड़ की जाती है तो सर्वोच्च न्यायालय उसको रोकता है। सर्वोच्च न्यायालय केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच होने वाले झगड़े अर्थात विवादों का निपटारा करता है। सर्वोच्च न्यायालय दो राज्य सरकारों के बीच में होने वाले विवादों का निपटारा करता है। सर्वोच्च न्यायालय जनहित याचिकाओं को सुनता है। जनहित अर्थात जनता के हितों से जुड़ी हुई याचिका यानी कि अपीलों को सुनता है सर्वोच्च न्यायालय। तो यह है हमारे देश के सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार और शक्तियां। देखिए, ये वाला जो प्रश्न मैं आपको बता रहा हूं पेपर में किसी न किसी रूप में मिल जाएगा। औपनिवेशवाद, साम्राज्यवाद, सामंतवाद। औपनिवेशवाद, सामंतवाद, साम्राज्यवाद अंग्रेजों की एक ऐसी नीति थी जिसके तहत यह किसी भी देश में जाते थे, व्यापार करते थे, व्यापार के बहाने उस देश पर अपना कब्जा करते थे। धीरे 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 पूरे देश पर ये कब्जा कर लेते थे। इस तरह इन अंग्रेजों ने दुनिया के बहुत सारे देशों में कब्जा कर लिया। साम्राज्यवाद, औपनिवेशवाद, सामंतवाद अगर आता है तो आपको यही लिख के आना है किस तरह अंग्रेजों ने दुनिया में कब्जा किया। भारत में भी सबसे पहले ये बंगाल में आए, यहाँ पर इन्होंने व्यापार किया, अपनी कोठियां बनाई, फिर अपनी कॉलोनियां बनाई, फिर धीरे धीरे पूरे भारत पर कब्जा कर लिया। फूट डालो शासन करो की नीति अपनाई। फिर यहाँ से ये सारा कच्चा माल ढो ढो के अपने देश ले गए। कच्चा माल का मतलब होता है जैसे कि हमारे यहाँ से ये गन्ने लेके गए और अपने देश में चीनी बनाई और फिर उसको हमारे ही देश में ऊंची कीमतों पर लाकर बेच दिया। हमारे देश का ही कच्चा सामान और हमारे देश के लोगों से ही ज्यादा कीमत, यह सब कुछ इन्होंने किया और साम्राज्यवाद को, विस्तारवाद को, औपनिवेशवाद को इन्होंने दुनिया में फैलाया और गरीब और कमजोर देशों पर अपना नियंत्रण किया। प्यारे छात्रों, SST अर्थात सामाजिक विज्ञान सब्जेक्ट कोड 213 का आपका पेपर है, सोमवार का 15 अप्रैल का। 10 मिनट की छोटी सी वीडियो बनाई है। इस छोटी सी वीडियो में आपको इतने महत्वपूर्ण प्रश्न बताए हैं 10, बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएंगे और पेपर में इनमें से बहुत कुछ आएगा। बस आपको एक शब्द पकड़ना है, याद रखिए पूरा प्रश्न नहीं पढ़ना है, क्वेश्चन में सिर्फ एक शब्द पकड़ना है और उस शब्द को पकड़कर ही सारा पेपर लिखकर आना है। अगर क्वेश्चन में गंभीरतापूर्वक प्रश्न को पढ़ेंगे तो आपको एक ऐसा शब्द जरूर मिलेगा जो इस वीडियो में आपके लिए है। बस उसी को पकड़ो और छापते जाओ, छापते जाओ, छापते जाओ, हाथ नहीं रुकना चाहिए। 100% पास हो गए। अगले पेपर में आपके लिए हिंदी और English, computer, data entry, painting की बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो अपलोड करूंगा। तब तक के लिए इस वीडियो को देखिए और पेपर के लिए बेस्ट ऑफ लक। samajikvigyan class tenth subject code 213। धन्यवाद।